कक्षा 11वीं के विद्यार्थियों को रसायन सब्जेक्ट से अध्याय छः के आईएमपी प्रश्नों को बता देता हूँ। तो चलो देखते हैं अध्याय छः में क्या दिया है। अध्याय और इकाई दोनों एक है, रासायनिक ऊष्मागतिकी दिया हुआ है इस अध्याय में। तो चलो देखते हैं, ये एंथैल्पी वाला है ना। तो पहला प्रश्न देखो, यहाँ पे डी क्यू बराबर जीरो किस प्रक्रम के लिए होता है? तो उत्तर लिखोगे रुद्धोष्म प्रक्रम। अगर ये प्रश्न आएगा तो क्या लिखोगे? रुद्धोष्म, रुद्धोष्म प्रक्रम लिखोगे। कौन सी एंथैल्पी सदैव ऋणात्मक होती है? तो दहन की एंथैल्पी आपको उत्तर में लेना है। तीसरा प्रश्न, एक विलगित निकाय के लिए डेल यू बराबर जीरो, इसके लिए डेल एस क्या होगा? उत्तर क्या लिखना है? उत्तर लिखना है डेल यू बराबर जीरो वाले विलगित निकाय के लिए डेल एस बड़ा है जीरो से होगा यदि अतः अभिक्रिया स्वतः परिवर्तित होगी। उदाहरण जैसे कि गैस का मिश्रण बनना, डेल यू बराबर जीरो, लेकिन डेल एस बड़ा है किससे? जीरो से, और प्लस आवेश है इसमें, क्योंकि इसमें अवस्था जो है ना वो बढ़ेगी, ठीक है, तो मतलब बढ़ती है, इसलिए यहाँ पे ये प्लस आवेश में प्राप्त हो रहा है, कह रहा है। चलो आगे देखते हैं। चौथा प्रश्न देखो, दो सौ अंठानवे केल्विन पर अभिक्रिया दो ए प्लस बी अभिक्रिया करके सी के लिए, तो डेल एच बराबर चार सौ के जी मोल माइनस वन एवं डेल एस बराबर दो दशमलव जीरो दशमलव दो के जी के minus one mole minus one, ठीक है। और क्या कह रहा है यहाँ पे, डेल एस एवं डेल एच पर, मतलब एच एस पर को तापान ताप विस्तार में स्थिर मानते हुए बढ़ाइए कि किस ताप पर अभिक्रिया स्वतः होगी। किस ताप पर होगी, तो डायरेक्ट उत्तर देख लो, यहाँ पे 2000 ताप पर होगी, ठीक है। इसमें बहुत सारा फॉर्मेलिटी दिया हुआ था, तो पूरा फॉर्मेलिटी ना करके आप ये वाला डायरेक्ट कर लेना, ठीक है। इसको याद करना, एक दूसरे को भाग दिया यहाँ पे और भाग देने पर 2000 केल्विन प्राप्त होगा, बस यही इसका उत्तर है। इसके बाद देखो पांचवा है अभिक्रिया दो क्लोरीन बता रहा है यहाँ पे और दो यहाँ भी क्लोरीन के दो दो अणु है, दोनों में दो दो अणु है, के लिए डेल एच एवं डेल एस के चिन्ह क्या होंगे? तो उत्तर क्या लिखोगे, देखो डेल एच के चिन्ह जो है माइनस है और डेल एस का चिन्ह भी माइनस होगा, मतलब दोनों ऋणात्मक होगा। यहाँ पे चिन्ह पूछा है तो चिन्ह को ऋणात्मक लेना है दोनों का। इसके बाद छठवां प्रश्न देखो, छठवां प्रश्न स्वतः परिवर्तित प्रक्रम के लिए डेल जी का मान क्या होगा? तो डेल जी का मान शून्य, डेल जी जो है वो छोटा रहेगा किससे, शून्य से, और ये ऋणात्मक होगा कह रहे हैं। अवस्था फलन के दो उदाहरण दीजिए, एंथैल्पी और एंट्रोपी। आठवां है सोडियम क्लोराइड बड़ा है जल से, ठीक है, एच टू ओ जल के अणु है, और अमोनिया में किसकी एंट्रोपी सबसे अधिक है कह रहा है। तो इस तरह से बताना है, मतलब तीनों में सबसे अधिक किसकी है, तो अमोनिया का लेना है। क्यों? क्योंकि ये सॉलिड रूप में लिक्विड और गैस, पहले सॉलिड फिर लिक्विड फिर गैस के रूप में इसे बदला जा सकता है कह रहा है। फिर देखो निम्न नौवां प्रश्न, गिब्ज हेल्म हेल्म होल्टज समीकरण क्या है? तो डेल जी बराबर, ये समीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, इससे रिलेटेड प्रश्न आते हैं ना। तो del H minus del T del S रहेगा। मोलर ऊष्माधारिता की इकाई क्या है? तो उत्तर क्या लिखो, जूल प्रति केल्विन प्रति मोल होगा। दसवां है, देखो दसवां प्रश्न गणितीय प्रश्न है, तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता है, ऐसे प्रश्न नहीं पूछते हैं, ठीक है, इसका उत्तर देख लो। इसके बाद देखो अंतर्निहित अथवा एंथैल्पी किसे कहते हैं? तो एंथैल्पी किसे कहते हैं? तो किसी तंत्र में आंतरिक ऊर्जा और दाब आयतन ऊर्जा का योग होता है, उसे हम क्या कहेंगे? एंथैल्पी कहेंगे। एंथैल्पी विशेष परिस्थितियों में अंतर्निहित ऊष्मा की माप है, इसलिए इसे अंतर्निहित ऊष्मा भी कहते हैं। यह एक अवस्था फलन है। चलो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। देखो यहाँ तक हो गया, ठीक है। ये एच जो है एंथैल्पी से दर्शाते हैं, ई को आंतरिक ऊर्जा से दर्शाया जाता है और पीवी को दाब और वी को आयतन से दर्शाया जाता है, ठीक है। तेरहवां प्रश्न देखो, किसी निकाय की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कितने प्रकार से हो सकता है? तो कितने प्रकार से हो सकता है? तो यहाँ पे दो टॉपिक बताया गया है, मतलब दो टॉपिक से हो सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम की सत्यता के पक्ष के दो प्रमाण दीजिए। तो प्रमाण पहला, जब हीटर में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो वह गर्म हो जाता है, यहाँ विद्युत ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित हो रहा है, ठीक है, मतलब परिवर्तन को यहाँ पे बताया है, बस यही क्या होगा, इसका उत्तर रहेगा, ठीक है। आगे देखते हैं, जब बर्फ गलकर पानी में परिवर्तित होता है तब एंट्रोपी के मान में क्या परिवर्तन होता है? तो एंट्रोपी का मान बढ़ जाता है। सोलहवां प्रश्न, विशिष्ट ऊष्मा या विशिष्ट ऊष्मा धारिता से क्या समझते हैं? तो उत्तर क्या रहेगा, पदार्थ की एक ग्राम मात्रा का ताप मतलब एक सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है। इसे सी एस मतलब सी एस से प्रदर्शित करते हैं। सी का मतलब ऊष्मा होता है, एम का मतलब धारिता पदार्थ का द्रव्यमान, और ऐसा ही मात्रक क्या होगा, ऐसा ही मात्रक में इसकी इकाई जो है J K minus one G minus one होगा, विशिष्ट धारिता सी एस। अब इसका जो सूत्र फार्मूला है ये है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद सत्रह देखो, संभवन ऊष्मा किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। स्थिर दाब पर किसी यौगिक के एक मोल को उसके अवयवी तत्वों से बनने में जितनी ऊष्मा अवशोषित या उत्सर्जित होती है यौगिक की संभवन, संभवन ऊष्मा कहलाती है। ठीक है, संभवन ऊष्मा कहलाती है। उदाहरण यहाँ पे बताया है। मोलर, मोलर ऊष्माधारिता क्या है, तो मोलर ऊष्माधारिता क्या है, तो इसको अगर डायरेक्ट नहीं पढ़ोगे तो इसके माध्यम से भी आप समझ सकते हो। देखो, अवशोषित ऊष्मा के को भागित करता है कौन, आणविक द्रव्यमान गुणा ताप में वृद्धि, भाग दे देगा तो प्राप्त होगा ऊष्माधार। देखो दोनों क्या है, ऊष्माधारिता आणविक द्रव्यमान, भागित करेगा तो प्राप्त होगा मोलर ऊष्माधारिता प्राप्त हो जाएगा। और इसका ऐसा ही इकाई जो है जे के, जे के minus one mole minus one है। उन्नीसवां है, जब एन टू तथा एच टू मिलकर अमोनिया बनाते हैं तो डेल एस का क्या मान होगा, तो डेल एस का मान कम हो जाएगा ना, ऋणात्मक लेना है, यहाँ पे देखो कम हो जाएगा तो इसका मान ऋणात्मक होगा कह रहा है। ऊष्मागतिकी का द्वितीय नियम लिखिए। द्वितीय नियम क्या होता है, प्रत्येक स्वतः परिवर्तित प्रक्रम के कारण ब्रह्मांड की एंट्रोपी में लगातार वृद्धि हो रही है। आबंध वियोजन ऊर्जा या बंध एंथैल्पी किसे कहते हैं? उत्तर क्या रहेगा, किसी बंध को तोड़ने हेतु आवश्यक ऊर्जा बंध एंथैल्पी कहलाती है। अतः बंध एंथैल्पी का एंथैल्पी वह एंथैल्पी परिवर्तन है जो गैस जो गैसीय अणु को परमाणुओं में तोड़ने के लिए आवश्यक होता है। आगे देखो, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या है, इसका गणितीय व्यंजन लिखिए। तो 1940 में मेयर तथा हेल्महोल्ट्ज ने ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम प्रतिपादित किया था। देखो नाम पूछा जाता है ना, किसने किया था ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, तो मेयर तथा क्या लिखोगे, हेल्महोल्ट्ज लिखोगे, ठीक है, दोनों नाम रहेगा। तो, तो इसका नियम क्या है कि यहाँ पे क्या है, जो ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, ठीक है। अब देखते हैं इसके नियम को। तो नियम देखो, ऊष्मा को न तो उत्पन्न किया जा सकता और न ही नष्ट किया जा सकता है, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, अर्थात ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा स्थिर है। गणितीय व्यंजन, माना कि किसी तंत्र के इसका गणितीय व्यंजन दिया है, तो गणितीय व्यंजन को मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, डायरेक्ट देख लो, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ई टू ई वन और प्लस क्यू प्लस डब्ल्यू, तो E two minus E one करेंगे, देखो जैसे कि ये इस साइड आ गया तो बचे क्या ये, तो इसे हम डेल ई से दर्शा लेते हैं इस पूरे मान को, और क्यू प्लस ओ डब्ल्यू बस बचेगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये तो प्लस के लिए हो गया, अब माइनस के लिए हल करेंगे तो माइनस में क्यू माइनस डब्ल्यू प्राप्त होगा, ठीक है, दोनों मान हो गया। अब ई टू और ई वन को दोनों को बराबर रखते हैं तो डेल ई का मान जीरो रख दो, तो क्यू का मान कितना प्राप्त होगा, डब्ल्यू प्राप्त हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से ये गणितीय व्यंजन है। चलो आगे देखते हैं।
दूसरा प्रश्न देखो, आंतरिक ऊर्जा किसे कहते हैं, क्या इसका वास्तविक मान प्राप्त किया जा सकता है? तो इसका उत्तर देख लेते हैं। देखो ई को E T E R E V, ठीक है, इस तरह से दर्शाया गया। हर का कुछ ना कुछ अर्थ होता है, जैसे कि ई टी किसको दर्शा रहा है, अणुओं की सांद्रण ऊर्जा को, ई आर अणुओं के घूर्णन को, वी जो है अणुओं की कंपन ऊर्जा को। तो हर चीजों को यहाँ पे बताया गया है ना, क्या क्या चीजों से इसे दर्शाया गया है। अब क्या करोगे, आंतरिक ऊर्जा की अवयवी ऊर्जा के लिए बताओगे, ठीक है। तो कंपन ऊर्जा, घूर्णन ऊर्जा के मान स, आ, मान सही सही प्राप्त नहीं किए जा सकते, अतः पदार्थ की आंतरिक ऊर्जा के निक्षेपण, निक्षेप, निरपेक्ष मान का सही सही निर्धारण संभव नहीं है। इसके बाद तीसरा देखो, दहन ऊष्मा को समझाइए तथा इसका अनुप्रयोग लिखिए। दहन ऊष्मा क्या होता है? निश्चित ताप पर किसी यौगिक के एक मोल के पूर्ण दहन पर जितनी एंथैल्पी परिवर्तित होती है उसे उस यौगिक की दहन ऊष्मा कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो, कार्बन डाइऑक्साइड को अभिक्रिया कराया तो कार्बन मतलब कार्बन ऑक्सीजन को कराएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होगा। इसमें माइनस छियानवे कैलोरी ऊर्जा जो है वो क्या हो रहा है, दहन हो रहा है, मतलब जल रहा है, ठीक है, बाहर निकल रहा है, जल रहा है, आप ऐसे समझ सकते हो। चलो आगे दिखाता हूँ, इसका कुछ उत्तर यहाँ तक के है, ठीक है। अब डायरेक्ट आते हैं, एंथैल्पी परिवर्तन किसे कहते हैं। तो ये है एंथैल्पी परिवर्तन का सूत्र, ठीक है। परिवर्तन करना है तो देखो स्थिर दाब पर, एक मिनट, हाँ ठीक है, स्थिर दाब पर एंथैल्पी परिवर्तन डेल एच आंतरिक ऊर्जा डेल ई का प्रसार यांत्रिक ऊर्जा डेल पी डेल वी के योगफल के बराबर होता है। तो स्थिर दाब पर एंथैल्पी, तो ये रहा, ठीक है। अब इसको हल कर रहे हैं, तो हल कर रहे हैं तो यहाँ पे इन सभी को क्या क्या नाम दिया गया है, ठीक है। जैसे एच वन, यहाँ पे एच लो, एच ले लो, तो एच वन जो है एंथैल्पी है, आंतरिक ऊर्जा ई है, स्थिर दाब है, आयतन, और ये ये चीज बताया तो नाम है इनका, ठीक है। डायरेक्ट हल यहाँ से शुरू होगा। अब एच वन और एच टू के लिए हल करेंगे, उसके बाद क्या कर देंगे, दोनों को ना एच टू में एच वन को घटा देंगे, घटाएंगे तो ये मान बस बचेगा, ठीक है, बचने वाला मान है। और एच को किसको, एच को क्या मान लिया, डेल एच मान लिया ना, और यहाँ पे जो जो कट रहा है उसको घटा देते हैं, नहीं कटेगा तो क्या करेंगे, ये जो है देखो E two minus E one को डेल ई मान लिया गया है, नहीं कट रहा है, और ये जो पूरा मान है पी डेल वी मान लिया गया है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे एंथैल्पी है, ये ये आंतरिक ऊर्जा है, और डेल वी आंतरिक परिवर्तन है, ठीक है। चलो आगे देखो, एंट्रोपी क्या है, एंट्रोपी परिवर्तन के सूत्र और वह इकाई बताइए कह रहे हैं। तो एंट्रोपी क्या होता है, एंट्रोपी किसी निकाय की अवस्था की माप है, सीधा अवस्था की माप है। कोई निकाय जितना अवस्था की माप को हम एंट्रोपी कहते हैं, ठीक है। और इसके लिए थोड़ा सा यहाँ पे अधिक और जानकारी बताया, तो ये सब चीज इंपॉर्टेंट नहीं होता है, यहाँ पे ये चीज इंपॉर्टेंट है। डेल एस अंतिम और एस प्रारंभिक, इसको घटा दिया गया और घटा के ये उत्तर प्राप्त किया गया है। तो इकाई क्या होगा, जूल प्रति केल्विन जे के माइनस वन होगा। इसी तरह से छठवां देखो, विस्तरणी गुण एवं गहन गुण को उदाहरण से समझाइए, ठीक है। तो गहन गुण इन दोनों को उदाहरण से ही समझाना है। जैसे कि द्रव्यमान आयतन उष्मागतिकी विस्तरणी गुण है, तो गहन गुण क्या होगा, ताप दाब पृष्ठ तनाव श्यानता, ठीक है, ये सब होगा। फिर उष्माधारिता किसे कहते हैं, सिद्ध कीजिए कह रहा है। तो देखो इस तरह से ये टॉपिक को सिद्ध करना है। तो सिद्ध कैसे करोगे, तो देखो संबंध बता देते हैं, सीवी, ठीक है, पहले सीवी का मान रखेंगे, सीवी को ये वाला जो मान है सीवी का है, ठीक है। अब डेल वी का रखते हैं, तो डेल वी का मान क्या होगा, ये मान डेल वी का है, ठीक है। अब एक दूसरे को जैसे कि प्रश्न में कहा है घटाने के लिए, तो घटा दोगे, ठीक है। डेल पी डेल वी, ये सी पी सी पी सी ना, तो इसको घटा देंगे। तो यहाँ पे सी पी का मान पहले निकालना पड़ेगा, सी पी का मान ये रहेगा और डेल एच का मान ये है, ठीक है। अब मानों को रख दो, जैसी मान को रखोगे हल करोगे तो इस तरह से प्राप्त हो जाएगा, ठीक। आगे देखते हैं, वाष्पन की एंथैल्पी उस ऊर्ध्वपातन की एंथैल्पी को उदाहरण से ही समझाइए कह रहा है, ठीक है। इसको भी देख लेते हैं। देखो ये इसका उत्तर है, उदाहरण यहाँ पे है। अब ऊर्ध्वपातन कह रहा है तो इसका मैं आपको सॉल्यूशन दिखा देता हूँ, यहाँ तक आएगा, ठीक है, पूरा। फिर ऊष्मागतिकी के तृतीय नियम देखते हैं, नौवां प्रश्न। देखो ऊष्मागतिकी के तृतीय नियम क्या कहता है, परम शून्य तापक्रम पर क्रिस्टलीय पदार्थ की एंट्रोपी सदैव शून्य होती है, ठीक है, परम शून्य शून्य होती है। और इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्यूशन करना है, तो ये सॉल्यूशन है इसका, ठीक है। S del S del T S T और माइनस एस ओ कर दिया, इस तरह से ये एस ओ और एस टी के लिए हल होगा, हल होने पर ये मान प्राप्त हो जाएगा। फिर दसवां प्रश्न देखो, डेल एच ये एंट्रोपी है, ये ऊर्जा है, ठीक है, क्या करने के लिए, सिद्ध करने के लिए कहा है इस तरह से। तो देखो डेल एच और डेल ई और डेल वी ये मान होता है, तो यहाँ पे मानों को रख देंगे, इन दोनों का मान देखो यहाँ पे रखना है, तो जैसे यहाँ पे रखा तो ये समीकरण प्राप्त हुआ, ठीक है। आगे क्या किया इन्होंने, इसके बाद यहाँ पे देखो ये दोनों की क्या कर दिया है, बराबर बराबर तुलना रख दिया है, ठीक है, बराबर कर दिया। अब बराबर कर दिया तो इसके इन दोनों में से क्या करेंगे, डेल पी डेल वी के जगह में डेल एन आर टी रख देंगे, कहाँ पे, दूसरा समीकरण में, दूसरा समीकरण में रखोगे तो ये मान प्राप्त हो जाएगा। अब अंत में क्या होगा, इसको जीरो मान लिया गया है, ठीक है, ये पूरा मान जीरो के बतौर होता है कह रहा है, तो जीरो रखोगे तो सिर्फ ये दोनों बस बचेगा, ठीक है। तो यही क्या है इसका उत्तर है, बराबर हमें सिद्ध करना था, बराबर आ गया, ठीक। अब आगे देखो, ये वाला प्रश्न, ठीक है, ये इसमें क्या है, दुर्लभ दुर्बल अम्ल, प्रबल अम्ल, क्षार उदासीनीकरण उष्मा का मान प्रबल अम्ल तथा प्रबल क्षार के उदासीनीकरण उष्मा के मान से कम होता है, क्यों? तो इसका उत्तर देखो यहाँ पे क्या बताया, दुर, दुर्बल अम्ल प्रबल क्षार का की उदासीकरण उष्मा का मान कम होता है, क्योंकि निकलने वाली जो उष्मा है का कुछ भाग दुर्बल अम्ल या दुर्बल क्षार का पूर्ण वियोजन करने में खर्च हो जाता है, इसलिए। अब खर्च कैसे होगा, तो यहाँ पे रासायनिक समीकरण के माध्यम से बताया है। देखो इस तरह से अभिक्रिया होगा और संतावन दशमलव एक के जी क्या होगा, प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार होगा। फिर एंट्रोपी की भौतिक सार्थकता समझाइए तथा बताइए कि ठोस द्रव गैस में किसकी एंट्रोपी अधिक है। तो इसका उत्तर मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ तक, ठीक है। ये सिर्फ पढ़ना है बस आपको, और कुछ नहीं करना है, ज़्यादा टफ नहीं रहता है पढ़ने वाला टॉपिक। और यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट हो गया ये भी, ठीक है। अब देखो सोडियम क्लोराइड है, हाइड्रोजन ऑक्साइड है, ठीक है, मतलब जल है, अमोनिया है, किसकी एंट्रोपी अधिकतम होगी और क्यों? तो इसका उत्तर देखो यहाँ पे है, किसकी अधिकतम होगी, तो यहाँ पे सबसे कम तो सोडियम क्लोराइड का है, ठीक है। आ, क्यों सबसे कम है, इसका कारण बताया क्या, पढ़ना पड़ेगा इसको, ठीक है। और सबसे अधिक किसकी है, हाइड्रोजन तथा अमोनिया गैस है, और अमोनिया की एंट्रोपी सबसे अधिक है और इसकी सबसे कम है कह रहे हैं, ठीक। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो ये वाला प्रश्न है, ठीक है, सिद्ध कीजना है तो del equal minus P del V सिद्ध करना है, तो ये आसान प्रश्न है, बन जाएगा। कैसे बनेगा, मैं आपको गणितीय व्यंजन दिखाता हूँ, पहले आप इसको पढ़ लेना, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक पढ़ लो, ठीक। अब आते हैं यहाँ पे, देखो क्या करना है, डेल वी बराबर A del A D L होता है, जो इसे हम कहते हैं दाब कहते हैं, इसे बल अपान क्षेत्रफल, ये सूत्र उपयोग करेंगे। तो बल इक्वल दाब गुणित क्षेत्रफल, ये बना हुआ है, ठीक है। ए जो है दाब है, डी एल क्षेत्रफल है मान लो, या फिर इसको अलग हल करते हैं, या फिर हम डायरेक्ट ना दूसरा सूत्र ले लेते हैं, P इक्वल पी ए ले, एफ इक्वल पी ए ले लेते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे देखो तंत्र द्वारा किया गया कार्य बल गुणित दूरी है, तो D W equal minus F D L, तो एफ का मान कहाँ पे रखेंगे, ये जो मान है ना इसमें यहाँ पे रख देंगे, तो ये मान प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करोगे, जो यहाँ पे डी वी दिया है, ठीक है, ये जो ए डी एल है इसके जगह में डी वी रख दोगे, तो डी वी रख दिया, इसके बाद हल करोगे तो आपको ये मान प्राप्त हो जाएगा। फिर किसके सहायक, किसके सहायक हल करना है, वी वन और वी टू के सापेक्ष आपको क्या करना है, हल करना है, मतलब डी वी के सापेक्ष समाकलन करना है, ठीक है। समाकलन करोगे तो ये मान आपको प्राप्त हो जाएगा, ये वाला, ठीक है। और इसके बाद थोड़ा सा और है, हल करते जाओगे तो देखो यहाँ पे डेल ई ऊर्जा के लिए हल है तो क्यू प्लस डब्लू होता है, तो डब्लू का मान यहाँ पे रख दो, तो यहाँ पे रखेंगे तो ये मान प्राप्त हो जाएगा। और यही मान हमें क्या करना था, सिद्ध करना था ना, तो सिद्ध क्या करना था, और इसके पूरे मान की जगह में क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है, इसके जगह में जीरो, तो डेल ई और डेल क्यू इस तरह से प्राप्त हो गया, सिद्ध हुआ। चलो आगे देखते हैं। फिर देखो हेस का स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम को उदाहरण देकर समझाइए तथा दो अनुप्रयोग लिखिए। ठीक है, इसको दिखा देता हूं मैं, ये बहुत बड़ा प्रश्न है। ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब इसके बाद यहाँ से यहाँ तक देखो। ठीक है, इसके बाद आपको और दिखाता हूँ, इसमें और है, चित्र भी बना हुआ है, ये चित्र वाला। ठीक है, अनुप्रयोग देखो। ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब पहली आ, दूसरी विधि वाला जो दिया है ना, वहां से दिखाता हूं मैं, यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट हो गया। तीसरा प्रश्न देखते हैं, तो सिद्ध करना है ये वाला टॉपिक। ठीक है, तो इसका उत्तर यहाँ तक के है और इसका उत्तर दिखाता हूँ यहाँ से लेके यहाँ तक कंप्लीट हो गया। ठीक है, आगे देखो, इसके बाद चौथा प्रश्न, चौथा प्रश्न यहाँ से शुरू होगा। ठीक है, इसका उत्तर दिखाता हूँ, तो ये रहा इसका उत्तर, पूरा उत्तर दिख गया। ठीक है, मुक्त ऊर्जा के लिए हल करोगे तो मुक्त ऊर्जा ये रहा। ठीक है, इसकी परिभाषा यहाँ पे है। चलो आगे देखते हैं, मुक्त ऊर्जा क्या होता है पता है ना, बिल्कुल लिखा होगा उसमें, पढ़ लेना एक बार, समझ में आ जाएगा। फिर आधा उत्तर यहाँ पे है। फिर पांचवा प्रश्न में आते हैं। पांचवा प्रश्न देखो ये रहा और इसका उत्तर दिखाता हूं मैं आपको। ठीक है, यहाँ से और कुछ उत्तर यहाँ तक के है। ठीक है, चौथा समीकरण तक के, फिर आधा जो उत्तर है ये यहाँ तक के है, यहाँ से यहाँ तक। छठवां प्रश्न देखो, छठवां और ये अंतिम प्रश्न है, यहाँ से शुरू होगा अब छठवां प्रश्न। अब मैं इसका उत्तर दिखाता हूँ आपको, तो ये रहा उत्तर यहाँ तक के। ठीक है, और इसके बाद आधा हिस्सा यहाँ तक के है और कुछ और हिस्सा है जिसको मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ। तो यहाँ तक के ये कंप्लीट हो गया, यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, तो इस तरह से ये अध्याय भी पूरी तरह से कंप्लीट हो गया।